नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज की वीडियो mesh rashi वाले जातकों के लिए बहुत खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज के दिन का क्या रहने वाले आपका भाग्यशाली रंग और क्या रहेंगे आपका भाग्यशाली अंक और आज का दिनचर्या कैसे रहने वाली है और आज का दिन आपको कैसे कार्य करना है और आज के दिन आप सभी को किन किन चीज़ों से आपको लाभ मिलने वाली है और किन किन चीज़ों से आपको सावधान रहना है। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। वीडियो को पूरे अंत तक देखें और वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें कि ताकि रोज़ाना राशिफल आपको समय समय पर मिल सके। आशावादी बने और उजले पक्ष को देखें। आपका विश्वास और उम्मीद आपकी इच्छा और आशाओं के लिए लिए और नए दरवाजे खोलेंगे और आपकी कोई भी और पुरानी बीमारी आज आपको परेशान भी कर सकती है, जिसकी वजह से आपको हॉस्पिटल भी जाना पड़ सकते हैं और आपका काफ़ी धन भी खर्च हो सकते हैं। उस रिश्तेदार को देखने जाएं जिसकी तबीयत काफ़ी समय से खराब है। आज आपका प्रेमी अपने मनोभाव के लिए भी आपके सामने खुल कर नहीं रख पाएंगे, जिसकी वजह से आपको खिन्नता होंगी। आज आपके पास अपनी धनार्जन के लिए भी और क्षमता को बढ़ाने के लिए भी और आज के दिन और अपने ताकत को भी समझ और दोनों भी होंगे और यात्रा के मौके के लिए भी हाथ से भी नहीं जाना और देना चाहिए। और जीवन साथी से बहुत ज़्यादा उम्मीदें रखना आपको वैवाहिक जीवन में उदासी की तरफ भी ले जा सकते हैं। और आज के दिन और आपका कोई रुका हुआ कार्य भी व्यवस्थित तरीके से संपन्न हो जाएंगे। साथ ही पिछले और कुछ समय से जो भी लोग आपके खिलाफ थे वही आज आपके पक्ष में भी आएंगे। और इस समय और अपनी प्रतिभा को पहचानने की पूरी ऊर्जा के साथ अपनी दिनचर्या को भी कार्य प्रणाली में बेहतर बनाएं। दिखावे की आदत से बचें, अपनी योजनाओं को भी किसी से शेयर भी ना करें। इस बात का भी ध्यान रखें और दूसरों के मामले में सुलझाने के चक्कर में आप अपने कार्य में रुकावटें डाल देंगे। आपके सरल स्वभाव का भी कुछ लोग भी नाजायज फायदा भी उठा सकते हैं। कार्यस्थल पर कोई भी विपरीत परिस्थिति बनने पर और अपने गुस्से पर व आक्रोश पर भी काबू भी रखना आवश्यक है। स्टाफ के बीच में कुछ मनमुटाव होंगे। नौकरी पैसा लोगों के लिए भी स्थान परिवर्तन के योग हैं। किसी भी तरह के राजनीतिक प्रभाव भी में ना आए और घर की व्यवस्था बनाए रखने में जीवन साथी तथा पारिवारिक सदस्य का भी पूरा सहयोग भी और रहेगा तथा आपसी संबंधों में से राज्य स्वादपूर्ण बने रहेंगे। बदलते मौसम से अपना बचाव रखिए। खांसी जुकाम जैसे एलर्जी होने की आशंका है। और आज आपका भाग्यशाली रंग रहने वाली है बैंगनी और आज आपका भाग्यशाली अंक रहने वाली है नौ, जो आज के दिन के लिए आपके लिए बहुत ही शुभ और बहुत ही लाभदायक रहने वाली है।
परिवार के लोगों के साथ में और चल रहे विवाद की वजह से और आज के दिन चिंताएं भी और आपके लिए भी और हो सकती हैं। हर एक व्यक्ति अपने और जीवन के जिम्मेदारी लेने के लिए भी सक्षम है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना होगा। जो जिम्मेदारी आपके आपकी है उनमें उसे निभाने की कोशिश करें। सभी के जीवन को आप नहीं सुधार सकते, इस बात को समझाने की आपको कोशिश करने होंगे। परिवार के व्यापार से जुड़े लोगों के लिए भी विवाद के भी सामना करना भी पड़ सकते हैं। इसे नकारात्मक तरीके से ना लें। पति पत्नी एक दूसरे के साथ बातचीत करते समय अहंकार भी ना बढ़े, इस बात का भी आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता है। और आपके लिए भी और सुधार भी होंगे। और बुजुर्गों के लिए भी और आज सर्दी खांसी जुकाम की और तकलीफ के भी और कारण भी हो सकती हैं। और आज के दिन आपके लिए भी और ग्रहों की स्थिति आपको अपने बारे में सोचने के लिए भी अपने लिए भी काम करने का संदेश दे रही है। इस समय लिया गया कोई भी निर्णय निकट भविष्य में लाभकारी सिद्ध हो सकते हैं। धर्म कर्म की आध्यात्मिक कार्य में आस्था भी और रहने वाली है। अहंकार क्रोध से भी और क्रोध से भी बचना होगा और इससे आपके करीबी लोगों के साथ संबंध खराब हो सकते हैं। जमीन संबंधी कामों में ज़्यादा उम्मीद ना रखें, योग प्रणाली का भी अभ्यास कर दें तो जमीन संबंधी से सारे कार्य भी आपके लिए अच्छी तरह से होंगे। अपना ध्यान मार्केटिंग से जुड़े कार्य पर रखें। इस समय किसी भी फोन कॉल को नज़रअंदाज ना करें क्योंकि आपको कोई महत्वपूर्ण सूचनाएं मिल सकती हैं। इस समय घरों की स्थिति आत्मविश्वास बढ़ाने में मदद करेंगे। कोई भी योजना बनाते समय और दूसरों के निर्णय को अधिक प्राथमिकताएं ना दें। आज आपके भाई बहनों से अनबन हो सकती है। व्यापार में मौजूदा गतिविधियां पहले की तरह ही चलती रहेंगी। भगवान विष्णु जी का आराधना कर दें तो आपके व्यापार में मौजूदा गतिविधियां भी पहले की तरह भी आपके लिए चलती रहने की संभावना भी रहने वाली है। और आज सामाजिक सीमाएं भी बढ़ेंगी, आपका व्यक्तित्व बेहतर हो सकते हैं। यदि कोई भी कोर्ट केस लंबित है तो फैसला आपके पक्ष में आने की संभावना है। आर्थिक पक्ष को भी स्वस्थ रखने के लिए अपने खर्च पर नियंत्रण रखना जरूरी है। कुछ लोग आपकी सफलता से जलकर आपको बदनाम करने की कोशिश करेंगे, इसलिए सावधान रहने की आवश्यकता है। हनुमान जी का भी पूजा कर दे तो आपके लिए सावधानीपन की सारी समस्या भी दूर होंगे। अपने निजी बातें किसी के सामने प्रकट ना करें। गुपचुप तरीके से भी और किया गया कोई भी काम आपको सफलता दिला सकते हैं। कोई भी बहुत कठिन कार्य अचानक से संभव होने से मन में प्रशंसाएं रहेंगी और अपना सम्मान दस्तावेज संभाल कर रखें। अगर आप घर की देखभाल करने की योजना बना रहे हैं तो बजट को भी नज़रअंदाज रखना जरूरी है। व्यावसायिक गतिविधियां सुचारू रूप से भी चलती रहेंगी और व्यावसायिक तनाव के लिए भी असर आपके घर पर भी और ना पड़ने दें।
सूर्य देवता को भी जल अर्पित कर दें तो सारी तनावपन की समस्या भी आपके लिए भी दूर होते हुए चले जाएंगे। और कुछ खास लोगों से संपर्क करने से आपकी सोचने की शैली भी सकारात्मक बदलाव भी आएंगे। और अपने काम के लिए भी अधिक जागरूक होना, एकाग्रता रखना निश्चित रूप से आपको सफलता दिला सकते हैं। किसी करीबी से आपकी आलोचना आपको हताशा भी कर सकती है, इसलिए किसी पर ज़्यादा भरोसा भी ना करें। अपनी योजना पर घोषणा करें। इस समय खर्चे अधिक हो सकते हैं। पार्टनरशिप के कारोबार में पारदर्शिता बनाए रखना भी आपके लिए भी बहुत ही ज़रूरी है। भगवान गणेश जी की आराधना कर दें तो पारदर्शिता बनाए रखने के लिए भी आपके लिए भी आवश्यकताएं भी रहने वाली हैं। अपने घर से जुड़ी किसी अच्छी खबर के लिए भी और तैयार रहें। निवास स्थान में बदलाव संभव है या नया घर भी खरीदने के लिए योजना को भी अंतिम रूप दे सकते हैं। अपनी सकारात्मक ऊर्जा को लाभ उठाएं और अगर आप कुछ समय से भी अपने घर या इसके कमी के हिस्से को भी और नया रूप भी देने के लिए बारे में सोच रहे हैं तो यह समय इसके लिए बहुत ही अच्छा है। हालांकि आपकी सेहत अच्छी भी है, लेकिन और इसके हिसाब से आप में स्टेमिना कम है। हालांकि आपको इसका अनुभव भी और केवल खुद के बिस्तर से बाहर आने तक ही होगा। घर से आपके बाहर निकलने के भी खुश मिजाज भी मौसम आपका स्वागत भी करेगा और आप खुद के लिए भी अपनी राज स्वाभाविक लय में भी पाएंगे। आज दुविधा दुपहिया वाहन का प्रयोग करने से बचें, अगर करना भी पड़े तो सावधान आपको रहने होंगे। आप अब यह समय पाएंगे कि आपको ज़िंदगी बिताने के लिए किस तरह की पार्टनर चाहिए। हाँ, आपने ठीक समझा, आपको प्यार चाहिए और अब आप पैसों के लिए भी शादी नहीं करना चाहते। आपको वह आदमी मिल चुके हैं और उसे देखते ही आपको भी भावना को भी मचलना भी इस बात का सबूत है। अगर आपने और आकर्षण के बावजूद फैसला लेने में कोई परेशानी आती है तो अपने दिल के सुने। आपको अपने व्यक्तिगत काम में व्यस्त होने के कारण अपने पेशेवर कार्यों को भी कुछ समय के लिए भी उधार में लटका दिया था।